नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडियन नेवी के लिए twin engine deck based fighter jet बनाया जा रहा है और पास्ट में मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर कई ज़्यादा डिज़ाइन के अंदर चेंज भी किए गए हैं। तो अभी दोस्तों एडीए ने इसके Wind Tunnel Test को करना शुरू किया है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के इंजीनियर्स ने अब twin engine deck based fighter jet के मॉडल के ऊपर काम करना शुरू कर दिया है। ये हमारे मिग 29 के की फ्लीट को रिप्लेस करेगा और माना जा रहा है कि इसके अंदर और भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हो सकते हैं। और दोस्तों, इसका जो मॉडल एरो इंडिया 2021 के दौरान दिखाया गया था तो उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंजेस दिखाई दिए थे उससे पिछले कॉन्सेप्ट की तुलना में। और अभी दोस्तों, जो Wind Tunnel Test शुरू होने जा रहे हैं, ये एरो इंडिया वाले मॉडल के ऊपर ही होंगे। और एडीए ने बताया है कि वे इसके दो कॉन्सेप्ट के ऊपर स्टडी कर रहे हैं। और दोस्तों Wind Tunnel Test के अंदर कंप्यूटर की मदद से इसके एरोडायनामिक्स की स्टडी की जाती है। बेसिकली देखा जाता है कि किस तरह से ये हवा के अंदर परफॉर्म करेगा, ये स्टेबल रहेगा या नहीं। और कंप्यूटर जनरेटेड डाटा बिल्कुल ही एक्यूरेट होता है और इसके अंदर इसी तरह की परफॉर्मेंस दी जाती है और सिचुएशन क्रिएट की जाती है जैसी वास्तविकता के अंदर Fighter Jet को देखनी पड़ती है। और लैब के अंदर इस तरह का माहौल क्रिएट करने के लिए ही हमने Wind Tunnel Testing की व्यवस्था शुरू की है। और सबसे पहले Fighter Jet का एक कंप्यूटर जनरेटेड मॉडल बनाया जाता है या फिर दोस्तों इसका कंप्यूटर बेस्ड डिज़ाइन बनाया जाता है, उसकी स्टडी की जाती है और फिर Wind Tunnel के अंदर इसके टेस्ट करके कंप्यूटर जनरेटेड डेटा बार बार कलेक्ट किया जाता है और फाइनली दोस्तों एक रिफाइनमेंट आती है और इसके मॉडल को भी बार बार उस हिसाब से चेंज करना पड़ता है और फाइनली जो डिज़ाइन बनता है वो पूरी तरह से एक्यूरेट होता है और उसे फिर फ्रीज कर दिया जाता है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात twin engine deck based fighter jet के अंदर हम एएमसीए के लिए जो हमने स्टेल्थ टेक्नोलॉजीज तैयार की है उसी का इस्तेमाल किया जा रहा है, यानी कि वो सारे फीचर्स इसके अंदर देने की कोशिश की जा रही है। लेकिन एक चीज़ इसके अंदर ज़रूर कम रहेगी और वो है इसकी इंटरनल वेपन बे। हो सकता है फ्यूचर के अंदर ये इसके अंदर दे दी जाए, लेकिन अभी इसके अंदर इंटरनल वेपन बे नहीं होगी और इसीलिए दोस्तों ये पूरी तरह से स्टेल्थ नहीं होगा। एरोडायनेमिक्स के हिसाब से इसकी बाकी बॉडी सारी स्टेल्थ ही हो सकती है और यही कारण है कि इसे फिफ्थ जनरेशन माइनस एयरक्राफ्ट भी बोला जा रहा है। और ये टर्म एक्चुअल में एक 4.5 प्लस प्लस जनरेशन के Fighter Jet को दी जा रही है और इसे नई जनरेशन का नाम भी दे सकते हैं क्योंकि ये 4.5 प्लस प्लस भी है और साथ ही इसके अंदर स्टेल्थ फीचर भी है, तो इस वजह से ये 4.5 से ऊपर की जनरेशन का भी हो जाता है और फिफ्थ जनरेशन से नीचे का भी हो जाता है। और इस तरह के Fighter Jet के अंदर दोस्तों सबसे बड़ी बात ये होती है कि ये ऑपरेशनली भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और साथ ही इकोनॉमिकली भी ये काफ़ी ज़्यादा सूटेबल रहते हैं। और US air force chief of staff general C Q Brown वो पहले थे जिन्होंने ये कॉन्सेप्ट को सामने लाया था और उन्होंने कहा था कि एक ऐसे Fighter Jet की ज़रूरत है यूएस एयरफोर्स के लिए जो एफ़ थर्टी फाइव से थोड़ा बिलो हो और उनके legacy fighter jet F fifteen और एफ़ सिक्सटीन या फिर एफ़ एटीन से ऊपर हो। तो दोस्तों, हम कह सकते हैं कि इंडिया ऐसे Fighter Jet के ऊपर ऑलरेडी काम कर रहा है जिसके अंदर फिफ्थ जनरेशन Fighter Jet के भी फीचर्स होंगे और साथ ही वो 4.5 जनरेशन से भी ऊपर का होगा। तो ये इंडियन नेवी के लिए बहुत ही बड़ी बात है और आने वाले समय में हम इसे कभी भी पूरी तरह से स्टेल्थी भी बना सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।